करनाटक राज्ज के कोलूर में स्थित मुकामबिका मंदिर देवी पार्वती को समर्पित है मुकामबिका को कोलूर की कुलदेवी के रूप में भी जाना जाता है पवरानिक मन्यताओं के अनुसार उस स्थान पर कौमासुर नामक एक राक्षस का निवास था जिसके अत्याचार से साधोजन तराही तराही कापते थे कौमासुर शिवजी का परमभक्त था और उन्हें प्रसंद करने हेतू उसने कठोर तपस्या की जब उसकी तपस्या से प्रसंद होकर शिवजी उसके सामने प्रकट होने वाले थे देवी पार्वती ने उन्हें रोक लिया मन चहा वर प्राप्त करने के बाद कौमासुर का अत्याचार और तेवर हो जाएगा इसकी आशंका करते हुए महादेवी ने शिवजी को उसे वर प्रदान करने से रोकना चाहा परन्तु भक्त की भक्ती से बंधे अशुतोष ने उनकी एक न सुनी और कौमासुर को वर प्रदान करने हेतू उसके पास चल दिये शिवजी को रोकने का अन्य कोई उपाय न पाकर माता पार्वती ने एक उपाय सोचा उन्होंने वानी की देवी माता सरस्वती का आभाहन किया और उन्हें कौमासुर से उसके बोलने की शक्ती का हरण करने हेतू अनुग्रह किया माता पार्वती के आज्या नुसार देवी सरस्वती वहां पहुंची और जैसे ही महादेव ने कौमासुर को वर प्रदान के लिए उसकी च्छा पूछी देवी ने उसे मूख बना दिया अब सामने साक्षाच शिवजी के हुने के बाद भी कौमासुर उनसे कुछ भी नहीं मांग पाया बोलने की शक्ती चले जाने के कारण कौमासुर अब मुकासुर के नाम से जाना जाने लगा जब उसे इस बात का ज्यान हुआ कि माता पार्वती के कारण ही उसकी ये दशा हुई है उसने माता पार्वती को युद्ध के लिए ललकारा देवी ने इसी स्थान पर राक्षस का वध कर उसे यमलोक पहुँचा दिया मुकासुर का वध करने के उपरांत माता पार्वती का दूसरा नाम मुकामबी का पड़ा